So hey guys welcome back to my YouTube videos it's me Amit and I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जावा पेराक के Service Cost के बारे में, जो कि हमारे यहाँ की बॉबर है, जिसके अंदर दोस्तों हम बात करने वाले हैं उसकी फ्री सर्विसेज से रिलेटेड, कितनी फ्री सर्विसेज होती है, कितने इंटरवल पे होती है ये, और इनका कॉस्ट क्या आ जाता है। साथ में दोस्तों बात करेंगे उसकी paid सर्विसेज के इंटरवल और उसके कॉस्ट के बारे में। उसी के साथ में बात करेंगे इसके रेगुलरली running spares कौन-कौन से होते हैं और after market parts की क्या Availability होती है। और लास्ट में जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा दोस्तों, रुपीस पर किलोमीटर के हिसाब से आपको maintenance cost कितना पड़ेगा इस गाड़ी को मेंटेन करने के लिए, और इसी के सेगमेंट की दूसरी गाड़ियों के कंपैरिजन में कितना महंगा पड़ेगा या फिर कितना सस्ता पड़ेगा, वो समझ लेंगे इस video के अंदर। तो दोस्तों अगर आप इस गाड़ी को परचेस करने का प्लान कर रहे हैं तो खरीदने के बाद और कितना खर्चा करना पड़ता है इस गाड़ी को मेंटेन करने के लिए, वो समझ लेंगे इस video के अंदर। तो अगर video आपको अच्छा लगे या फिर इन्फॉर्मेटिव लगे दोस्तों तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को और बेल नोटिफिकेशन भी दबा दीजिएगा उसी के साथ। तो दोस्तों आ जाते हैं हमारे सबसे पहले पॉइंट के ऊपर, जो कि रहेगा इसका इंजन रिलेटेड। तो दोस्तों इस गाड़ी के अंदर engine Oil कैपेसिटी आती है आपको 1300 ml की। जावा यूज करता है मोटुल का 10W50 ग्रेड का फुल्ली सिंथेटिक Oil, जिसकी दोस्तों कॉस्टिंग आएगी आपको 1040 रुपीस की। अब दोस्तों इसके अंदर एक कंफ्यूजन रहता है, कस्टमर्स को भी रहता है, साथ में सर्विस सेंटर पे भी रहता है, क्योंकि सर्विस सेंटर्स में ट्रेनिंग प्रॉपरली नहीं हुई है ऐसा मुझे लगा, क्योंकि मैंने तीन सर्विस सेंटर्स में कॉल किया और तीनों के अलग-अलग engine Oil कैपेसिटी थे। पहले सर्विस सेंटर का कहना था कि 1300 ml हम लोग डालते हैं, 1500 ml की पैकिंग आती है, एक्स्ट्रा 200 ml हम लोग यूज़ करते हैं हमारे पर्सनल यूज़ के लिए, और चार्ज कस्टमर को 1500 ml का 10,040 रुपीज़ लगता है। जो सेकेंड सर्विस का कहना था, क्योंकि कस्टमर्स ऑब्जेक्शन उठाते हैं तो हम गाड़ी के अंदर 1500 ml पूरा की पूरा ही यूज़ कर लेते हैं। और जो थर्ड सर्विस सेंटर का कहना था दोस्तों वो बिल्कुल ही अलग था। उनका कहना था ना हम 1300 ml डालते हैं, ना हम 1500 ml डालते हैं, हम 1400 ml डाल के और 10,040 रुपीज़ चार्ज जोड़ते हैं कस्टमर्स को। तो दोस्तों अगली बार कभी भी आप इसका सर्विस करें या फिर आपकी पहली सर्विस भी हो, आपका engine Oil कैपेसिटी जो कंपनी रिकमेंड करती है वो आता है 1300 ml का। अब एक्स्ट्रा मत डालिएगा, नहीं तो आपकी जो Oil सील है या फिर आपके गैस्केट रिंग है वो चीज़ में से Oil लीकेज होगा। उसी के साथ बात करता हूँ इसके सेकंड पॉइंट के ऊपर, जो कि रहेगा इसका Oil Filter। तो दोस्तों हमको ये चीज़ याद रखनी पड़ेगी कि जब भी हमारा Oil चेंज होगा तो Oil Filter भी चेंज होगा, जिसकी कॉस्टिंग आएगी दोस्तों 120 रुपीज़ की।
दोस्तों, इसी के साथ आता हूँ इसके अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि रहेगा इसका चेन मेंटेनेंस, चेन सर्विस। तो दोस्तों, हर 800 टू 1000 किलोमीटर्स में इसकी चेन को आपको क्लीन एंड लूप करवाना पड़ेगा। अगर आप इसको ऑथराइज सर्विस सेंटर से कराते हैं तो आपको 413 रुपीज़ का चार्ज लगता है क्लीनिंग एंड लूबिंग का। और दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट खर्चा है क्योंकि आपका पीछे वाले व्हील के ऊपर power delivery, power train properly मिल सके, साथ में कोई नॉइज ना आए, तो इसके लिए आपको ये चीज़ करवानी पड़ेगी हर 800 टू 1000 किलोमीटर्स पे। दोस्तों, इसी के साथ आता हूँ मैं इसके अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि रहेगा इसका फ्री सर्विसेज से रिलेटेड, यानी कि Service Schedule. तो दोस्तों, जो पहली फ्री सर्विस आएगी दोस्तों, वो आएगी आपको 1000 किलोमीटर्स या फिर वन मंथ में। सेकेंड फ्री सर्विस आएगी दोस्तों आपको 6000 किलोमीटर्स या फिर सिक्स मंथ्स में। थर्ड फ्री सर्विस आएगी दोस्तों 12,000 किलोमीटर्स या फिर 12 मंथ्स में। और जो लास्ट फ्री सर्विस है, फोर्थ फ्री सर्विस है, वो आएगी आपको 18,000 किलोमीटर्स या और 18 मंथ्स में। तो दोस्तों, जो पहली सर्विस का कॉस्ट आ जाएगा वो आएगा 1573 रुपीस का, जिसके अंदर दोस्तों आपका Oil चेंज होगा, Oil Filter चेंज हो जाएगा और चेन की क्लीनिंग एंड लूबिंग हो जाएगी। साथ में दोस्तों जो आपका सेकंड फ्री सर्विस का कॉस्ट आएगा उसके अंदर आपका 1963 रुपीस का आएगा। Oil चेंज होगा, Oil Filter चेंज होगा, चेन की क्लीनिंग एंड लूबिंग होगी, साथ में रेयर ब्रेक पैड्स भी चेंज हो जाएंगे। जो थर्ड फ्री सर्विस है दोस्तों उसका कॉस्ट आएगा twenty six hundred and sixty eight rupees का, जिसके अंदर आपका Oil चेंज होगा, Oil Filter चेंज हो जाएगा, चेन की क्लीनिंग एंड लूबिंग होगी, फ्रंट ब्रेक पैड्स चेंज हो जाएंगे, Air Filter भी चेंज हो जाएगा। दोस्तों जो लास्ट फ्री सर्विस है, हमारी फोर्थ फ्री सर्विस है, उसका कॉस्ट आएगा सेवन थाउजेंड सिक्सटी टू रुपीज़ का। इसके अंदर ये एक्स्ट्रा खर्चा इसलिए आएगा क्योंकि आपका Chain Sprockets चेंज हो जाता है, साथ में आपका Oil चेंज होगा, Oil Filter चेंज होगा, चेन की क्लीनिंग एंड लूबिंग होगी, Fuel Filter का क्लीनिंग हो जाएगी, Spark plug रिप्लेस हो जाएगा दोस्तों, और इसका टोटल कॉस्ट आपको सेवन थाउजेंड सिक्सटी टू रुपीज़ करना पड़ेगा। तो दोस्तों जो टोटल फ्री सर्विस के अंदर आपको खर्चा करना पड़ेगा वो आएगा thirteen thousand and two hundred and sixty six rupees का फ्री सर्विसेज के अंदर। इसी के साथ आता हूँ दोस्तों मैं इसके अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि रहेगा इसका paid Service. तो दोस्तों हर 6000 किलोमीटर्स या फिर सिक्स मंथ्स के इंटरवल में आपकी paid Service आएगी फ्री सर्विसेज के बाद। कंपनी इसका लेबर चार्ज लेगी आपसे सेवन हंड्रेड एंड एट रुपीज़ का, और इसके अलावा जो भी आप एक्स्ट्रा खर्चा करवाते हैं यानी कि एक्स्ट्रा पार्ट्स डलवाते हैं तो उसका पार्ट्स का अमाउंट और लेबर चार्जेस अलग रहेंगी। उसी के साथ आता हूँ मैं इसके अगले पॉइंट के ऊपर, जो कि रहेगा इसके रेगुलरली रनिंग स्पेयर्स कौन कौन से होते हैं और इनका कॉस्ट क्या आ जाता है। तो सबसे पहले आएगा हमारा Air Filter. Air Filter का कॉस्ट आएगा दोस्तों सिक्स हंड्रेड एंड फिफ्टीन रुपीज़ का। Oil Filter का कॉस्ट आएगा आपको वन हंड्रेड एंड ट्वेंटी रुपीज़ का। Oil का चार्ज आएगा दोस्तों वन थाउजेंड फोर्टी रुपीज़ का। उसी के बाद में जो आपका Chain Sprockets है दोस्तों उसके अंदर आपका फोर्टी फाइव हंड्रेड का Chain Sprockets आ जाएगा, टू हंड्रेड एंड एटी रुपीज़ का आपका ड्रम रबर आएगा और to fifty rupees labour charge लगेंगे। तो दोस्तों जो टोटल खर्चा Chain Sprockets में ही करना पड़ेगा आपको वो आएगा फाइव थाउजेंड थर्टी रुपीज़ का।
दोस्तों, इसी के साथ में जो आपका Spark plug है वो थ्री फोर्टी नाइन रुपीज़ का आएगा और जो फ्रंट ब्रेक पैड है वो आएंगे आपको थ्री हंड्रेड एटी रुपीज़ के और रियर ब्रेक पैड आएंगे थ्री नाइन्टी रुपीज़ के। दोस्तों, after market parts की ना Availability हो पाती है ना टेक्नीशियंस की Availability हो पाती है, तो आपको जो भी काम करवाना रहेगा जावा के सर्विस सेंटर पे ही कराना रहेगा और पार्ट्स भी आपको ओरिजिनल ही यूज़ करने पड़ेंगे क्योंकि after market parts की Availability नहीं होती है इस गाड़ी की। दोस्तों, उसी के साथ आता हूँ मैं इसके लास्ट पॉइंट के ऊपर, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, रुपीस पर किलोमीटर के हिसाब से आपको maintenance cost कितना पड़ता है इस गाड़ी का। तो दोस्तों, इस गाड़ी का जो maintenance cost पड़ेगा आपको वो 73.70 पैसा पर किलोमीटर का पड़ेगा, जो कि थोड़ा सा एक्सपेंसिव साइड पे जाएगा इसी गाड़ी की दूसरी गाड़ियों के कंपैरिजन में इसी सेगमेंट की। तो दोस्तों, आप इधर चेक भी कर सकते हैं इसी के सेगमेंट की दूसरी गाड़ियों का Service Cost कितना पड़ता है आपको। तो दोस्तों, I hope ये video आपको अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को और बेल नोटिफिकेशन भी दबा दीजिएगा उसी के साथ, ताकि आप नोटिफाइड रहें ऐसी अमेजिंग कंटेंट के लिए। Thank you so much guys for watching this video. Till then bye bye, take care and ciao.